Capital smart city overseas central में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as of twenty eighth of October 2024। इस वीडियो में Overseas Central Sector G के हवाले से स्पेसिफिकली एक्सप्लेन करूँगा कौन सी स्ट्रीट्स ऐसी हैं जो डेवलप हो चुकी हैं और कौन सी स्ट्रीट्स ऐसी हैं जो नॉन डेवलप हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोकेशन की बात करें Sector G की Overseas Central के, तो लोकेशन इसकी बहुत ही प्राइम प्रॉक्सिमिटी में आती है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो आपको स्टार्ट में वीडियो के रोड नज़र आया है, ये ट्वेंटी लेन का रोड है जिसका नाम है main boulevard, जो capital smart city का main boulevard है। और इससे जो एक्सेस वन रोड निकल रहा है ये वन एटी फीट रोड यानी टेन लेन का रोड है और ये जाकर कनेक्ट करता है chakri road को। और chakri road के साथ यानी कि जितनी भी वहाँ पे सोसाइटीज़ आएंगी फ्यूचर में तो उन्होंने इसी रोड से कम्यूट करना होगा। ऑपोजिट साइड पे गोल्फ कोर्स है और जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है वो बेसिकली ये जो बिल्डिंग मैं मार्क करता हूँ, बल्कि जूम कर देता हूँ, ये जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है ये इस वक्त capital smart city अंदर मार्की है जो मुकम्मल ऑपरेशनल है और यहाँ पे capital smart city वाले एक इवेंट कर चुके हैं और अभी जो ग्रैंड बैलेट का इवेंट होगा वो भी इसी मार्की में होगा। तो मार्की की प्रॉक्सिमिटी बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे है। उसके साथ साथ main boulevard आपने वीडियो के स्टार्ट में देख लिया है और main boulevard का मतलब है कि इंटरचेंज की प्रॉक्सिमिटी वॉकिंग डिस्टेंस पे है। अब बात करते हैं जी एग्जैक्टली स्ट्रीट वाइज की कौन सी स्ट्रीट्स ऐसी हैं जो डेवलप हो चुकी हैं, कौन सी स्ट्रीट्स ऐसी हैं जो अभी तक नॉन डेवलप हैं। राइट now जो स्ट्रीट पे आप फुटेज देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये street number eleven to street number seventeen जो है वो वाला पार्ट बनता है। बीच में जो लिटिगेटेड पार्ट है वो भी एक्सप्लेन करूंगा। अभी एंड पे जहाँ भी ये ट्रक मूव कर रहा है ये स्ट्रीट नंबर सेवनटीन पे है, ये स्ट्रीट नंबर सेवनटीन आती है आपकी, इसके पीछे पे स्ट्रीट नंबर सिक्सटीन है, फिर ये आपकी स्ट्रीट नंबर फिफ्टीन आती है और ये स्ट्रीट नंबर फोर्टीन है। इन स्ट्रीट्स पे किसी भी इंडिविजुअल का प्लॉट हो तो अपने प्लॉट का फॉरेन पोजेशन लेके, और स्ट्रीट नंबर थर्टीन बी वन, इन स्ट्रीट्स पे किसी का भी प्लॉट हो तो अपने प्लॉट का पोजेशन लेके वो सोसाइटी से फॉरेन construction स्टार्ट कर सकते हैं। आपको सोसाइटी की तरफ से अकोमोडेट किया जाए construction के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि जिन मेंबर्स ने construction स्टार्ट किया सोसाइटी ने उन्हें डेवलपमेंट चार्जेस का वेवियर भी दिया है अप टू सर्टन परसेंटेज। तो ये जो थर्टीन से लेकर सेवनटीन तक स्ट्रीट बनती हैं, इन मेंबर्स के पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि अपने plots को, जो रेडी plots हैं, इसमें बिल्कुल भी देर मत करें। हाँ, अक्सर लोग इस वीडियो के बारे में बात करेंगे यार Sector G जो है वो बिल्कुल डिप्रेशन का ब्लॉक था, ये सारा फिलिंग का ब्लॉक था। डजेंट मैटर, पॉइंट is कि आपका प्लॉट ज़मीन पे एग्जिस्ट करता है और आपके प्लॉट की आज की डेट में एग्जिस्टेंस है, वो मौके पे मौजूद है, तो आपका प्लॉट जो है वो रियलिटी है, उसमें वो फाइलों वाला सिस्टम नहीं है कि कभी प्लॉट बनेगा, वो ऐसा कोई चक्कर नहीं है। अब बात करते हैं जो बाकी जो ब्लॉक है Sector G का, वो उसमें डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। अब ये जो पार्ट आपको नज़र आ रहा है, जहाँ पे आपको ये पहाड़ी सी नज़र आ रही है, जहाँ पे कमरा भी बना हुआ नज़र आ रहा है, ये सारा पार्ट लिटिगेशन में आता है। और ये स्ट्रीट नंबर ट्वेल्व, इलेवन इससे पीछे वाली साइड पे जाना शुरू करते हैं तो वो वाली स्ट्रीट्स बनती हैं। अगर हम इस तरफ जाएं Sector G के Overseas Central के, तो ये वाली स्ट्रीट्स नहीं, ये स्टार्ट की स्ट्रीट्स हैं, यानी स्ट्रीट नंबर वन से लेकर स्ट्रीट नंबर नाइन तक जो स्ट्रीट्स आती हैं उन स्ट्रीट्स की फुटेज है। और ये आपके सामने है कि इन स्ट्रीट्स पे भी अभी मोस्टली पार्ट पे, मैं नहीं कहता कि सारे पे, लेकिन मोस्टली पार्ट पे आपको डेवलपमेंट ऑलमोस्ट फाइनल स्टेज पे नज़र आती है, जिसकी एग्जांपल ये है कि आपके स्ट्रीट की जो प्रॉपर, ये मैं काफ़ी हाइट से ड्रोन उड़ा रहा हूँ, यानी कि तकरीबन अप्रॉक्सीमेट 300 फीट से, तो आपको आइडिया होगा स्ट्रीट्स काफ़ी छोटी नज़र आ रही हैं, लेकिन ये 40 फीट वाइड स्ट्रीट है, जिसमें तो twenty feet I think carpeted part होता है, पाँच पाँच फुट का फुटपाथ होता है और बाकी घर के सामने ओपन स्पेस होती है। उन स्ट्रीट्स की मुकम्मल डेवलपमेंट जो है वो आपके सामने है। तो Sector G इन जनरल अगर हम बात करें परसेंटेज वाइज कितना डेवलप्ड है, कितना नॉन डेवलप है, कितना एरिया लिटिगेटेड है, तो मैं कहूँगा Sector G का ना बहुत कम पार्ट है जो लिटिगेटेड है, यानी कि ये वाला पार्ट। अब प्रिसाइसली अगर आप देखें तो स्ट्रीट सेवन एट से काम स्टार्ट हो जाता है और आगे ये सारा जो पार्ट आपका आता है ये भी लिटिगेशन में है और इसकी सोसाइटी के पास अभी आज की date as of twenty eighth of October twenty twenty four society के पास लैंड मौजूद नहीं है। लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली ज़ाहिर सी बात है सोसाइटी जब इतने बड़े स्केल पे ऑपरेशंस कर रही होती है तो वो इस तरह की जो निटिग्रिटीज़ होती हैं उनको रिजॉल्व कर लेते हैं। अभी हम बात करें लेट्स जी बैकग्राउंड में आपको गोल्फ कोर्स भी नज़र आ रहा है, खारी मत रेंज के पहाड़ भी नज़र आ रहे हैं और ये आपकी इस तरफ main boulevard भी है और main boulevard जो है इसकी फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से, और एक और चीज़ यहाँ से आपको एक और चीज़ का व्यू मिलता है, व्यू उसका इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से, यूजिबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है, दैट इज़ दिस यूनिवर्सिटी. और ये आपको बिल्कुल जो बोर्ड्स लगे नज़र आ रहे हैं ये बेसिकली capital smart city का इंटरचेंज है। यूनिवर्सिटी का व्यू इंपॉर्टेंट नहीं है, यूनिवर्सिटी की जो है यूजिबिलिटी इंपॉर्टेंट है और वो इस ब्लॉक के लिए जो है वो बड़ी ईजी एक्सेस पे होगी, इन जनरल इस सेक्टर के लिए ईजी एक्सेस पे होगी, उनमें मेम्बरान को कोई इस हद तक मुश्किलात नहीं होंगी। अगर हम बात करें ऑपोजिट साइड पे गोल्फ कोर्स वाली साइड पे, तो मेंबर्स को यहाँ पे इसका बेनिफिट ये होगा जितनी गोल्फ कोर्स के अंदर चीज़ें बनेंगी, यानी कि स्टार्ट में ये जो प्लॉट है ये वनीजिया का प्लॉट है जो कि सेवन स्टार होटल है जिसमें डांसिंग फाउंटेन भी है और इस तरह की चीज़ें भी हैं, तो इसका मेंबर इसका बेनिफिट जो पास होगा वो Sector G के मेंबर्स को होगा। और ये जो रोड है जिस पे भी आपको ये ट्रैफिक कम्यूट करते हुए नज़र आ रही है, इस रोड ने जाके जब chakri road को कनेक्ट करना है, मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको देखें गोल्फ कोर्स कितना क्लोज प्रॉक्सिमिटी में नज़र आ रहा है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप जो प्रोडक्ट, और यहाँ plots भी ज़्यादा महंगे नहीं हैं, अगर आप इसमें plots बाइंग में इंटरेस्टेड हो दिए गए नंबर पर रब्ता करें। ये रोड जो है जाके कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं with the main chakri road. मैं आपको अभी जूम करके दिखा भी देता हूँ सारा एरिया। तो ये सारा एरिया डेवलप्ड है, इसमें मतलब कोई एक कह लेंगे ज़रा सा पोर्शन भी लिटिगेटेड नहीं है, तो यहाँ से डायरेक्ट एक्सेस बनती है। ये रोड जाके डायरेक्टली गोल्फ कोर्स से अपोजिट साइड पे होती हुई एक ब्रिज को कनेक्ट करती है और ब्रिज से जाके आके ये सारा एरिया जो बनता है, ये जो आपको कुछ घर बने हुए नज़र आ रहे हैं, ये डोम्स और घर, ये बेसिकली chakri road है जो ट्रैफिक वहाँ पे नज़र आ रही है। इतनी दूर से वो क्लियर तो नज़र नहीं आएगा, बट फिर भी जस्ट फॉर द अंडरस्टैंडिंग ये इस वक्त Sector G की इंपॉर्टेंस है लोकेशन की। So well viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो, दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।